गाइज एक बार फिर आप सभी का मेरी YouTube channel में स्वागत है आज में इस वीडियो के माधिम से मैं आपको राजस्थान संगनक चीदी पर्दी के सिमन में जानकारी देने जरू जो कापी important रहेगा इस वीडियो के माधिम से आप राज आविदन दिनाक आविदन फीश आविदन ह योगिता और प्रिक्सा दिनाक के साथ पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे तो बने रहे हैं इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक जरूर देना यदि आप सैनल पर नहीं है तो सैनल को सब्सक्राइब के लिए और अंद में बेल आइकन को जरूर प्रिस कीजे ताकि आप आपको हर रोज जैसे नहींने अपडेट सबसे पहले प्राप्त होती रहे हैं अब आपको मैं इसके सम्मन में जो संपुन जानकारी वो देने जा रहा हूं तो इसकी जो पंजियन सुल्क जम्मा कराने और इसका जो आविदन करने की जो अवदी रहेगी वो आप इस तरह से देख सकते हैं इस वीडियो में इस ओपिशन नौट इक्विशन के साथ में इसके जो आविदन करने की दिना करेगी वो 12 जुलाई 2023 से लेकर के 10 अगस्त 2023 को रातरी 12 बज़े तक यानि कि इसके जो आविदन करने की दिना के वो है 12 जुलाई 2023 से लेकर के 10 अगस्त 2023 को रातर 12 वुझे तक इसको आविधन कर सकते है ठीक है इसको जो सुल्क जमा कराने की पंजिन सुल्क जमा कराने की दिना बारा चुलाई 2023 से लेकर करके 10 शर्षय सब्सक्राइड कंग पर 15 पर दैसकी यह संभावित दिनाक है जो 16 अक्टूमबर 2023 को आवडित प्रिक्सा के अंदरों पर करवाई जाएंगी यानि कि इसकी जो प्रिक्सा होगी सगनक की जो संभावित दिनाक है प्रिक्सा दिनाक है वो 16 अक्टूमबर 2023 है ठीक है इसकी जो आयू रहेगी संगनक सिद्धी बर्ति में जो आयू रहेगी आविदक एक जनुरी दोजाद 24 को 28 वर्स की आयू प्राप्त कर चुका हो और उसकी जो अधिक्तम आयू है वो 40 वर्स है यानि की 40 वर्स से अधिक नहीं हुआ हो ठीक है इसमें जो इस्पिस्टी करन दिया हुआ है संगनक परती प्रिक्षा वर्स 2021 के बाद में नहीं होने के कारण समस्त आविदकों को अधिक्तम आयू शीमा में दो वर्स की और चूट दी जाएगी ठीक है अधिक्तम आयू शीमा में जो सूट है वो अनुचित जन जाती अन्य पिष्णा वर्ग अति पिष्णा वर्ग आर्थिक रूप से कमजूर वर्ग की पुरुषो कि सामने वर की महिला बेर्थिक लिए के मामले में पांस वर्ज की चुट और दे जाएगी अब इसकी जो पात्रता इम सेक्शनिक योगिता है वो इस तरह से है आप इस वीडियो के माधें से देख सकते हैं इसका आप इसकी इन सौट ले कर के इसकी जो योगिता है वो जान सक यानि कि ग्राइजिशन होना जुरूर है इन विशे में इन तीनों विशे में से किसी एक में उपादी होनी जुरूर है यानि कि ग्राइजिशन होना जुरूर है ठीक है आप इसका इसकी संपुर्ण योगिताब को जान सकते हैं इसका जो पंजियन सुल्क रहेगा एक बार पंजियन सुल्क रहेगा यानि कि वो वन टाइम रिश्टेशन फीस रहेगी यानि कि आपने यदि वन टाइम रिश्टेशन फीस जमा करवाई है तो आपको इसकी जो सुल्क है वो नहीं देनी है यानि कि फरी सुल्क है एक बार ओ परकार की सूलक नहीं देनी है ठीक है ओट एर की जो फिस रहेगी यानि आपने अभी तक ओट या नहीं किया है फंट इमिलिश्ट्रेशन नहीं किया है तो इसके लिए जो फिस रहेगी सामने वर्ग और क्रिमिलियस रहनी के अन्य पिछ्ड़ा और अतीव पिष्ड़ा रुपए और जो आरक्षित एम नॉन क्रिमिलर के जो जो आविदक है उनके लिए 400 रुपए और जो समस्त दिव्यांग जन आविदक है उनके 400 रुपए जो यानि की सामने वर्ग के लिए 600 रुपए और जो आरक्षित वर्ग है उनके 400 रुपए फीस रहेगी इसमें जो ओट ठीक है इसकी जो पद रहेंगे पद का नाम रहेगा संगणक ठीक है इसके जो गेर अनुछिशित से जिदर यानिकि नॉन टी स्पी के जो पद रहेंगे वो 512 मीहारा TSP के जो पद रहेंगे वह 61 पद तो आप देख सकते हैं इसके जो पद है वह 583 फद कूल 533 पद रहेंगे जो TSP के और नंट TSP के पाँysł बारा पद रहेंगे तो मुझे मिनते कि आपके एपड़िए के लिए आपके लिए कापी इंपोर्टन रहेगा कापी लाइक देख रहेगा तो प्लीज इस यूडिकली मुझे एक लाइक जरूर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को जरूर प्रेस कीजिएगा जैहिन जैवारत